हेलो my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे question explain the organisational setup of the DICs। जो DICs होते हैं, डिस्ट्रिक्ट्स इंडस्ट्रीज सेंटर्स जो होते हैं, उसका सेटअप कैसे होता है, उसमें कौन-कौन से मैनेजर्स होते हैं, किस तरीके से उसको सेट किया जाता है। तो DIC कंसिस्ट ऑफ, उसमें क्या-क्या होते हैं, एक तो जनरल मैनेजर होता है, ठीक है, in the rank of the joint director of the industries as the head, as a head होता है, और जो इंडस्ट्रीज़ का, जो जॉइंट डायरेक्टर होता है इंडस्ट्रीज़ का, ठीक है, और वह एक हेड की तरह वर्क करता है। और इसमें क्या होते हैं, चार फंक्शनल मैनेजर्स होते हैं, जिनमें से चार में से तीन जो होंगे वो एक कौन-कौन से एरिया से आएंगे, तीन आएंगे economic investigations, credit and village industries, यानी कि economic investigation, credit and village industries से एक एक मैनेजर होगा। और जो चौथा यानी कि फोर्थ जो फंक्शनल जो मैनेजर वो होगा वो entrusted with the responsibility of the any of the area like raw material, marketing and training. तो इनमें से depending upon the specific requirement of the each district, यानी कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट की क्या स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, then फोर्थ जो कि फंक्शनल मैनेजर होता है उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग जो डिफरेंट एरियाज होते हैं जैसे कि raw material, marketing and training, तो इनमें से जो भी रिक्वायरमेंट होगी उसी के अकॉर्डिंग उसको लिया जाता है फोर्थ मैनेजर को। Then three project manager to provide technical service in a area relevant to the need of the district concern, यानी जिस डिस्ट्रिक्ट का जा जो कंसर्न होगा उससे रिलेटेड तीन प्रोजेक्ट मैनेजर जो कि टेक्निकल सहायता या सर्विस जो देंगे, जो भी रिक्वायरमेंट होगी उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। उनका रोल क्या होगा, this their role is to facilitate, facilitate modernization and upgradation of the technology in a small sector. जो स्मॉल सेक्टर्स होते हैं उनमें क्या किया जाता है, फैसिलिटेट करने के लिए मॉडर्नाइजेशन, यानी कि जैसे जैसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी आती है उसको फैसिलिटेट करने के लिए और टेक्नोलॉजी जो कि अवेलेबल है पहले ही उसको अपग्रेड करने के लिए प्रोजेक्ट मैनेजर हेल्प करते हैं, ठीक है। At the sub division level there could be assistant director. Sub division level पे असिस्टेंट डायरेक्टर होता है इंडस्ट्रीज़ का और इंडस्ट्रीज प्रमोशन ऑफिसर होते हैं। लेकिन जो ये ज़रूरी नहीं है कि जो असिस्टेंट डायरेक्टर इंडस्ट्रीज़ का या इंडस्ट्री प्रमोशन जो ऑफिसर हो वो हर एक स्टेट में एग्जिस्ट करे, ठीक है, वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही होते हैं। तो ये था डिस्कशन, I think आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना, जिससे मुझे और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिले। आज ये कंप्लीट आपका चैप्टर पूरा हो जाएगा और आज अपलोड नहीं हुआ तो कल आपका पूरा चैप्टर एंड सेकंड चैप्टर भी अपलोड हो जाएगा। Have a nice day.